नमस्कार। JHARKHAND NMMS अर्थात राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति 21-22 के गणित के हल किए गए प्रश्न की वीडियो मैं प्रस्तुत कर रहा हूं। इसका ये PART-1 वीडियो है। कुल 20 प्रश्न थे, उनमें से पहले 10 प्रश्नों को अभी हल कर रहा हूं। दूसरे पार्ट में अगले 10 प्रश्नों को हल करूंगा। यह प्रश्न संख्या 71 से मैथ्स का शुरू होता है। तो 71 नंबर है फोर बाई नाइन और ये अनुपात है, ये question mark equal to minus eight by fifteen और ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो आइए देखते हैं कि कौन सा ऑप्शन इसमें होगा। तो आ, इसे इसका आंसर हम आ, हल कर रहे हैं। ये आ, आंसर है, देखिए कैसे हल किया जाता है। ये फोर बाई नाइन और इसे मैं जो अज्ञात है इसे x मान ले रहा हूँ। तो ये इस तरह से हो गया हमारा समीकरण, या फोर बाई नाइन और फिर ये by x equal to minus eight by fifteen, या फोर बाई नाइन और ये जो नीचे x है ये इस साइड आ जाएगा, तो ये हो जाएगा minus eight by fifteen x. और इसे मैं इस तरह से अगर लिख सकता हूँ फिर से minus eight by fifteen x equal to four by nine, या x बराबर फोर बाई नाइन और इंटू ये माइनस एट बाई फिफ्टीन को इधर ला रहा हूँ तो ये हो जाएगा माइनस फिफ्टीन बाई एट। तो ये चार एका चार और ये चार से ये आठ कट गया दो बार में। आ, उसी तरह से ये तीन से नौ कटा तीन बार में और ये पंद्रह कटा पाँच बार में। तो ये हमारा हो गया माइनस फाइव बाई सिक्स। तो ये कौन सा ऑप्शन है? ये एक ऑप्शन नंबर 4 है। क्वेश्चन नंबर 72, यदि five to the power two x plus one divided by twenty five equal to one twenty five, तब x का मान है क्या होगा? ये चार ऑप्शन गए हैं, दिए गए हैं। आइए इसे हल करते हैं।
तो ये होगा फाइव, ये टू पावर है टू एक्स प्लस वन, और यहाँ देखिए पच्चीस को हम लोग पाँच का वर्ग के रूप में लिख सकते हैं और एक सौ पच्चीस को पाँच का घन के रूप में, या five to the power two x plus one. और यहाँ हम देख रहे हैं आधार यहाँ भी पाँच है, यहाँ भी पाँच है और ये भाग है, तो वैसी स्थिति में हम जानते हैं कि ये जो घात होते हैं ये घट जाते हैं, तो ये हो जाएगा टू बराबर पाँच का घात तीन या पाँच का घात टू एक्स माइनस वन, यहाँ पर हो जाएगा प्लस वन और माइनस टू हो जाएगा माइनस वन इसकल टू पाँच का घात तीन। तो ये क्या इंगित करता है, आधार दोनों का एक है दोनों ओर, तो ये घात बराबर होगा, तो two x minus one is equal to three या two x is equal to three plus one या two x is equal to four या एक्स is equal to to. तो ये हमारा ऑप्शन टू सही है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, किसी लघुत्तम संख्या को, सॉरी किस है यहाँ पर, आ, ये किस लघुत्तम संख्या को पंद्रह हजार तीन सौ सत्तर के साथ जोड़ना हो पड़ेगा ताकि वह पूर्ण वर्ग बन जाए, और चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, आ, इसका वर्गमूल निकालेंगे भाग विधि से। आ, ये और ये इस तरह से हम करते हैं, वर्गमूल निकालते हैं भाग विधि में। आ, इसे फिर से थोड़ा सा लिखते हैं, पंद्रह तीन सौ सत्तर और ये एक सीधी रेखा, हम लोग जानते हैं कि इसी तरह से हम लोग भाग विधि से वर्गमूल निकालते हैं। अब ये हम लोग जोड़ा बना देते हैं, इस साइड से एक जोड़ा ये है, ये बार दे दे रहे हैं और एक ये, सॉरी, अब एक में देंगे तो एक एक का एक, ये घट के यहाँ पर आ गया शून्य। अब ये एक यहाँ पर जोड़ते हैं तो ये हो गया दो। अब ये तिरपन को उतारते हैं, तिरपन। अब यहाँ क्या बैठा है कि उसी से गुना करें कि फिर ये इससे कम आ जाए, तो ये चार, ये चार, सॉरी ये टू हो जाएगा, चार नहीं होगा, ये टू होगा।
ये टू, ये टू, तो ये दो दूना चार, ये दो दूना चार, तो यहाँ पर आ गया आ, कितना आ जाएगा हमारा, देख लीजिए, तेरह से चार घटाएंगे तो नौ, इधर से एक लिए तेरह, तेरह से चार घटा तो नौ आ गया <clears throat> और यहाँ पर ये ज़ीरो। अब ये दो यहाँ पर जोड़ देते हैं तो ये आ, दो और चार ये चौबीस हो गया। अब यहाँ ये सत्तर उतार दिए, तो अब हम चार बार में देंगे इसे। तो देखिए चार चौके सोलह के छः, हाथ में रहा एक, चार चौके सोलह और एक सत्रह, हाथ में रहा एक, चार दूनी आठ और एक नौ। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि अगर नौ सौ छिहत्तर होता ये नौ सौ सत्तर की जगह, तो ये पूर्ण वर्ग होता, लेकिन यहाँ पर कितना है नौ सौ सत्तर, अर्थात इस नौ सौ सत्तर में हमें कितना जोड़ देना चाहिए कि ये नौ सौ छिहत्तर होगा, छः, अर्थात पंद्रह हजार तीन सौ सत्तर में अगर हम छः जोड़ दें तो ये पूर्ण वर्ग बन जाएगा। तो हमारा ये आंसर हो गया आ, ये ऑप्शन टू। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, यदि x इक्वल टू टेन तो four x square plus twenty x plus twenty five का मान होगा, कौन सा मान होगा बताना होगा। तो ये इसे हल करते हैं, four x square plus twenty x plus twenty five equal to हो जाएगा, ये इससे हम लिख सकते हैं टू एक्स का होल स्क्वायर और प्लस पहले इधर आ जाते हैं, ये फाइव का स्क्वायर हो गया। तो हम लोग देख रहे हैं कि ये किस रूप में आ रहा है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर के रूप में। तो इसे सेट करते हैं two into two x into five, ये पूरी तरह से a plus b whole square के रूप में आ गया। तो यहाँ टू एक्स ए की जगह है और फाइव बी की जगह, तो हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं two x plus five whole square. अब हम यहाँ पर x का मान बैठा देते हैं, दो गुना दस, x का मान दस है, जोड़ पाँच और इसका वर्ग। तो ये हमारा हो गया दो बीस और पाँच पच्चीस, पच्चीस का वर्ग। तो पच्चीस का वर्ग हम निकालेंगे तो आएगा छः सौ पच्चीस। तो हमारी ये दू, तीसरा नंबर ऑप्शन सही है।
क्वेश्चन नंबर 75, यदि x minus one by x equal to six तो x square plus one by x square का मान है। तो इसके लिए हम एक सर्वसमी का, आ, यानी आइडेंटिटी का प्रयोग करेंगे और वो आइडेंटिटी है a minus b whole square. तो ये होता है a square plus b square minus two a b, और इसे हम इस तरह से भी लिख सकते हैं ए माइनस, सॉरी, इसे चूँकि हमें a square plus b square वाले फॉर्म में लाना है तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं a square plus b square equal to a minus b whole square plus two a b, है ना। <coughs> ये माइनस टू ए बी को इस साइड लेते आते हैं तो ये प्लस हो गया। तो ठीक इसी तरह से हमारा ये है, तो x square plus one by x square equal to हो जाएगा x minus one by x square plus two, a की जगह यहाँ एक्स है और बी की जगह वन बाई एक्स, तो ये एक्स और एक्स कैंसिल हो गया और x minus one by x का हमारा दिया हुआ है छः, तो ये छः का स्क्वायर और ये प्लस टू यानी अड़तीस। तो ये हमारा दूसरा नंबर ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 76, ये गुणनखंड से संबंधित प्रश्न है। आइए पहले हम जो दिया गया है इसका गुणनखंड निकालते हैं। आ, ये twenty five a square minus four b square plus twenty eight b c minus forty nine c square equal to twenty five a square, और इधर ब्रैकेट कर दे रहे हैं माइनस के बाद, ये four b square minus twenty eight b c plus forty nine c square. चूँकि पहले माइनस था इसलिए इसके अंदर का चिन्ह बदल गया। अब इसे हम ट्वेंटी फाइव ए स्क्वायर को फाइव ए का होल स्क्वायर के रूप में लिख सकते हैं, और यहाँ हम देख रहे हैं फोर बी स्क्वायर को टू बी स्क्वायर के रूप में लिख सकते हैं, और इधर आ रहे हैं फोर्टी नाइन सी स्क्वायर, तो सेवन सी का होल स्क्वायर, तो ये बीच में ट्वेंटी एट है, इसको ब्रेक करते हैं तो ये टू इंटू टू बी, ये into two b into seven c. देखिए ये हो गया ट्वेंटी एट बी सी, दो दूनी चार सते अट्ठाईस और बी सी।
ऐसा हमने क्यों किया, ये देख रहे हैं सीधा ए माइनस बी स्क्वायर के रूप में आ गया। आ, फिर से मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, A minus B whole square equal to A square minus two A B plus B square, इसी सर्वसमिका पर आधारित है। तो ये वाला पार्ट ये, ये दाहिने वाले की तरह है, तो हम इस तरह से लिख सकते हैं। तो यहाँ ए की जगह यहाँ पर टू बी है, तो ये two B minus seven C whole square. अब यहाँ एक दूसरा सर्वसमिका आ गया, उसका प्रयोग करेंगे, वो होगा A square minus B square equal to A plus B into A minus B. तो ये आ, होगा ए की जगह है और ये बी की जगह, तो five A plus two B minus seven C ये हो गया, और दूसरा खंड जो होगा वो five A minus two B minus seven C ये हुआ। अब यहाँ पर हम ब्रैकेट हटाएंगे, five A plus two B minus seven C ये, और इधर हो जाएगा five A minus two B plus seven C. चूँकि ब्रैकेट से पहले माइनस है तो अंदर का चिन्ह प्लस हो गया। अब देखें कि ये आंसर हमारा कौन से ऑप्शन में है, तो ये हम देख रहे हैं कि ये हमारा पहला वाला ऑप्शन है, तो ये पहला वाला ऑप्शन हमारा आंसर हुआ। प्रश्न संख्या 77, किसी कक्षा में लड़के तथा लड़कियों की संख्या का अनुपात सात अनुपात पाँच है। लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या से आठ अधिक है। कक्षा में विद्यार्थियों की कुल संख्या है और चार ऑप्शन दिया गया है, छप्पन, बावन, अड़तालीस और छत्तीस। आइए इसे हल करते हैं। आ, मान लिया कि लड़कों की आ, सॉरी आ, लड़कों की संख्या बराबर सेवन एक्स, तो लड़कियों की कितनी होगी?
लड़कियों की संख्या बराबर पाँच एक्स। और प्रश्न से प्रश्न में दे रहा है कि लड़कों की संख्या लड़कियों से आठ अधिक है, अर्थात seven x minus five x equal to eight या two x equal to eight या एक्स इक्वल टू फोर। तो लड़कों की संख्या कितनी होगी? लड़कों की संख्या बराबर सात गुना एक्स का मान चार आ गया है, चार यानी अट्ठाईस। और लड़कियों की संख्या ये है फाइव एक्स यानी फाइव इंटू फोर इस ट्वेंटी। तो कुल विद्यार्थियों की संख्या ये अट्ठाईस जोड़ बीस बराबर अड़तालीस। तो हमारा ये ऑप्शन नंबर तीन आ, सही है। अब प्रश्न संख्या सेवेंटी एट, यदि four p equal to forty seven square minus forty three square तब पी क्या होगा? तो ये इसमें हम a square minus b square वाला जो सर्वसमिका है इसका प्रयोग करेंगे। Equal to a plus b into a minus b. Answer देखिए four p equal to forty seven square minus forty three square या four p equal to forty seven plus forty three और ये into forty seven minus forty three या फोर पी इक्वल टू ये हो गया नब्बे और ये हो गया चार, सैंतालीस से तैंतालीस घटाए, या पी इक्वल टू ये ninety into four by four, ये फोर फोर कैंसिल, हमारा आंसर आ गया नाइन्टी। तो देखिए कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर टू। प्रश्न संख्या सेवेंटी नाइन, किसी संख्या में सत्ताईस पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत घटाने पर सतासी होता है, वह संख्या है। ऑप्शन वन है अंठावन, उसके बाद एक सौ दस, एक सौ बीस और एक सौ पैंतीस। तो आ, सबसे पहले हम मान लेते हैं संख्या को, मान लिया की संख्या बराबर x। तो हम पहले से निकाल लेंगे x का सत्ताईस पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत कितना होता है, तो x गुना और ये हो जाएगा सत्ताईस दूनी चौवन और एक पचपन बटा दो और गुना एक बटा सौ, ये प्रतिशत को। तो ये हो जाएगा हमारा, ये दो से अगर हम काट दें, आ, इसको, आ, ये गलत लिख दिए हैं, बावन नहीं पचपन होगा, सॉरी सॉरी, ये सत्ताईस दूनी चौवन और एक पचपन है, बावन नहीं पचपन है। तो पाँच से काटते हैं तो ये ग्यारह बार में कट जा रहा है और ये पाँच से बीस बार में, तो यहाँ हो जा रहा है ग्यारह एक्स बटा चालीस, है ना। एक्स का साढ़े सत्ताईस परसेंट हो गया ग्यारह एक्स बटा चालीस। अब ये कह रहा है कि घटाने पर सतासी होता है, तो प्रश्न से एक्स घटाओ ग्यारह एक्स बटा चालीस बराबर सतासी, या लॉस हमारा एलसीएम चालीस हो गया, तो ये हो जाएगा चालीस एक्स माइनस ग्यारह एक्स इक्वल टू सतासी, और ये हो गया thirty nine x, sorry twenty nine, thirty nine नहीं ट्वेंटी नाइन, चालीस से ग्यारह ग्यारह घटाते हैं तो ये ट्वेंटी नाइन होता है, twenty nine x by forty equal to eighty seven, या x equal to eighty seven into forty by twenty nine. तो ये आ, तीन बार में कट जाएगा, उनतीस से सतासी, तो ये हो गया एक सौ बीस। तो हमारा ये ऑप्शन थ्री सही है, एक सौ बीस। अब क्वेश्चन नंबर एट्टी, किसी मशीन का मूल्य हर साल बीस प्रतिशत ह्रास होता है। यदि उस मशीन का वर्तमान मूल्य देखिए कितना है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख साठ हजार रुपया है, तब पिछले साल उसका मूल्य कितना था। आइए इसे हल करते हैं। तो ये मान लेंगे हम मान लिया कि आ, पिछले साल का पिछले साल का मूल्य पिछले साल का मूल्य आ, ये एक्स रुपया था, तो इसमें बीस प्रतिशत का ह्रास होता है, तो ह्रास बराबर एक्स का बीस प्रतिशत यानी एक्स गुना बीस बटा सौ अर्थात सौ अर्थात ये कट जाएगा तो एक्स बटा पाँच, ये ह्रास हो गया। तो वर्तमान मूल्य कितना होना चाहिए, आ, या ऐसे सीधे यहाँ पर ऐसे करते हैं प्रश्न से, तो पहले x था पिछले साल, इसमें ह्रास हो गया x बटे पाँच, तो ये आ, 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 ह्रास होने के बाद जो वर्तमान मूल्य है वास्तव में वो है एक लाख साठ हजार। अब इसी समीकरण को हम हल करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर लॉसा हो गया पाँच, तो ये पाँच एक्स घटाओ एक्स बराबर एक लाख इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, ठीक है। तो ये हो गया फोर एक्स बटा पाँच, ये तो x बराबर ये हो जाएगा गुना पाँच बटा चार, तो ये चार बटे पाँच था, इधर आया तो पाँच बटे चार हो गया। चार से इसे हम काटते हैं तो चार चौके सोलह और एक दो तीन चार शून्य है, और ये पाँच से गुना होगा तो ये हो गया बीस और एक दो तीन चार शून्य, अर्थात इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख। तो पिछले साल इसका मूल्य कितना था? दो लाख। ये कौन सा हमारा आंसर है? ऑप्शन नंबर फोर। तो अभी हमने आ, राष्ट्रीय मेधा आ, साधन सह मेधा छात्रवृत्ति जो झारखंड राज्य का था उसका इक्कीस बाईस का प्रश्न, गणित का प्रश्न हमने हल किया, PART-1, दस प्रश्नों को हल किया।
अब जो अगले दस प्रश्न हैं मैं दूसरी वीडियो में इसे हल करूंगा। अतः जिसने भी अभी आ, सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, और विशेषकर वे छात्र छात्रा जो इस बार मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति दे रहे हैं या किसी भी प्रदेश का राष्ट्रीय मेधा छात्रवृत्ति का परीक्षा दे रहे हैं या अगले साल देने वाले हैं, वो अवश्य सब्सक्राइब करें। उनकी तैयारी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ ये अभी जो झारखंड में ओलंपियाड होने वाला है विभिन्न विषयों का, उसमें गणित भी विषय है, क्लास एट का भी ओलंपियाड होने वाला है, उसके लिए भी ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। और एक बात मैं और बताना चाहूँगा कि यहाँ मैंने प्रश्नों को विस्तार में हल किया। आप जब परीक्षा हल हॉल में जब हल करेंगे तो इतना लिखना नहीं है, उसे आप शॉर्ट में, बिल्कुल शॉर्ट में रफ करते हुए आप उसका आंसर निकालेंगे। मैंने सिर्फ समझाने के लिए पूरे डिटेल में मैंने प्रश्नों को हल किया है। धन्यवाद।